हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting master class. And जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आज के इस लेक्चर से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक बहुत important chapter, that is accounting of consignment. और मैं कोशिश करूंगी कि तीन से चार लेक्चर वीडियोस में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट सब टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के, वो सब हम कवर कर लें, ठीक है। और ये काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, एग्जाम में जरूर करके जाइएगा। और काफी स्टूडेंट्स मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे काफी समय से कि मैम ये चैप्टर करा दीजिए, तो आज फाइनली हम ये चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। और चैप्टर स्टार्ट करने से पहले, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बार शॉर्ट में बता देती हूँ कि इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे। तो इसमें हम पढ़ेंगे कंसाइनमेंट क्या होता है, ठीक है, इसका क्या मतलब है, इसका क्या फीचर है, और ये जो कंसाइनमेंट का कॉन्सेप्ट है इसकी जरूरत क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, कंसाइनमेंट एंड सेल्स में क्या डिफरेंस है। उसके साथ ही बहुत सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो इस चैप्टर में हम यूज करेंगे, जैसे इनवॉइस, परफॉर्मा, एक्सपेंसेस, ठीक है, कमीशन, जिसमें कमीशन तीन टाइप की होती है, एक होती है ऑर्डिनरी कमीशन, एक होती है डेल क्रेडिट कमीशन और एक होती है ओवरराइडिंग कमीशन। तो ये तीनों कमीशन क्या होती है ये सब समझेंगे और फिर समझेंगे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट, जर्नल एंट्रीज पढ़ेंगे, ठीक है। जर्नल एंट्रीज में हम लोग देखेंगे कि कंसाइनर के बुक ऑफ अकाउंट में कौन-कौन से अकाउंट बनाए जाते हैं, कंसाइनी की बुक में कौन-कौन से अकाउंट बनते हैं, कैसे जर्नल एंट्री की जाती है और फाइनली उस पर एक न्यूमेरिकल करेंगे। तो ये सब हम करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। कंसाइनमेंट, कंसाइनमेंट तो सबसे पहले तो ये समझते हैं कि ये जो कंसाइनमेंट वर्ड है इसका मतलब क्या है। तो बेसिकली कंसाइनमेंट क्या होता है, एक बैच ऑफ गुड होता है, ठीक है। गुड्स का कह लीजिए एक बैच है जो डिलीवर करना है किसी को, या डिलीवर हो चुका है या होने वाला है, तो उसी को क्या कहते हैं, कंसाइनमेंट कहते हैं ना। मेरा कंसाइनमेंट आने वाला है, यानी एक बैच ऑफ गुड्स आने वाला है, डिलीवर होना है, ठीक है। तो दैट इज कॉल्ड कंसाइनमेंट, इसे कंसाइनमेंट कहते हैं। Batch of goods which is delivering और deliver to someone, that is called consignment, ठीक है। अब ये consignmentaccounting हमें फिलहाल यहाँ पे पढ़नी है, पर कंसाइनमेंट जरा समझ लेते हैं कि देखिए जो प्रोड्यूसर होता है, जो मैन्युफैक्चरर होता है, या जो कह लीजिए होलसेलर होता है, होलसेलर शॉर्ट में लिख रही है, होलसेलर या जो मैन्युफैक्चरर या जो ओनर ऑफ गुड्स होता है, ठीक है, उसको क्या करना है, उसे गुड्स मार्केट में बेचने हैं, ठीक है। उसे क्या करना है, उसे गुड्स मार्केट में बेचने हैं। अब मार्केट में गुड्स बेचने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, हम जानते हैं बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। तो उसमें से एक तरीका ये है कि हम एजेंट के थ्रू, ये जो ओनर है या जो मैन्युफैक्चरर है या जो होलसेलर है, वो एजेंट के थ्रू भी गुड्स को मार्केट में बेच सकता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये जो होलसेलर या जो ओनर है या जो मैन्युफैक्चरर है, होलसेलर नहीं, ये जो मैन्युफैक्चरर है या जो ओनर है, ओनरशिप इसी के पास रहती है, ठीक है। गुड्स की ओनरशिप, गुड्स का मालिकाना हक जो है वो ओनर के पास रहता है, मैन्युफैक्चरर के पास रहता है। केवल ये गुड्स को सेंड करता है किसको, एजेंट को सेंड करता है, और एजेंट जो है इस ओनर के बिहाफ में गुड्स बेचता है कस्टमर को। तो इसी को कहा जाता है गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट, यानी वो गुड्स क्या है, कंसाइनमेंट पे सेंड किए गए, ठीक है। और ये जो कंसाइनमेंट का जो कॉन्सेप्ट है ना, इसमें दो पार्टीज होती है। ये देखिए मैंने यहाँ पे बनाया है, कंसाइनमेंट में दो पार्टीज होती है। एक होता है कंसाइनर, कंसाइनर मतलब ओनर ऑफ गुड, स्पेलिंग एक मिनट, कंसाइनर मतलब ओनर ऑफ गुड, ठीक है, जो गुड्स का ओनर है। ये क्या करता है, अपने गुड्स भेजता है किसको, कंसाइनी को। कंसाइनी कौन है, कंसाइनी इज द एजेंट. ये वो एजेंट है जो ओनर के बिहाफ में, कंसाइनर के बिहाफ में गुड्स को मार्केट में बेचता है, ठीक है। और उसके बदले में इसको क्या मिलता है, ही गेट द कमीशन, इसको कमीशन मिलती है। ये जो कंसाइनी है इसको मिलती है कमीशन, ठीक। और एक और बात है, मैंने देखा है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, कंसाइनर कौन है, कंसाइनी कौन है, तो इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, यहाँ पे क्या है, ओ कंसाइन, देखिए यहाँ तक तो स्पेलिंग सेम है, C O N S I G N, यहाँ तक तो स्पेलिंग सेम है, देखिए C O N C O N S I G N, यहाँ तक तो सेम है, आगे स्पेलिंग चेंज हो रही है ना, तो अगर ओ आर लग रहा है, ठीक है, तो ओ से समझ जाइएगा ओनर, ठीक है, ओनर ऑफ गुड। तो कंसाइनर कौन होता है, consignor is the owner of good, जो गुड्स भेजता है किसको, कंसाइनी को। यहाँ पे क्या आ रहा है, ई, ई से समझ जाइएगा एजेंट, ठीक है, वैसे इसकी स्पेलिंग ए से स्टार्ट हो रही है, बट ई से मतलब एजेंट, ठीक है। तो कंसाइनर कौन होता है, ओनर ऑफ गुड, जो भेजता है गुड्स किसको, कंसाइनी को, ताकि कंसाइनी ओनर के बिहाफ में गुड्स को सेल करे और इसके बदले में कंसाइनी को मिलती है कमीशन, ठीक। तो यही पूरा क्या है, बिजनेस मॉडल है, यही पूरा कंसाइनमेंट का कॉन्सेप्ट है। तो कंसाइनमेंट क्या है, इट्स अ बिजनेस मॉडल, ये एक तरीका है गुड्स को सेल करने का, एक तरीका है, ये एक बिजनेस मॉडल है जिसमें गुड्स सेंड कौन करता है, ओनर। ओनर कह लीजिए, कंसाइनर कह लीजिए, प्रिंसिपल कह लीजिए, ठीक है। जो ओनर ऑफ गुड्स है ये भेजता है गुड्स किसको, एजेंट को। क्यों भेजता है, फॉर सेल, ताकि वो इस गुड्स को क्या करे, कस्टमर को बेचे, सेल करे, ठीक है। And the person to whom goods is send and sell the good on behalf and at the risk of principal. यानी एजेंट कौन है, एजेंट वो पर्सन है जिसको गुड्स रिसीव होते हैं और वो उनको बेच बेचता है मार्केट में, ठीक है। और ये क्या बोलते हैं, और ये जो कंसाइनर है इसका रिस्क बियर करता है। अभी मैं रिस्क पे भी आऊंगी। ये जो गुड्स होते हैं ना, इनका रिस्क जो है वो कंसाइनर का ही रिस्क है। ये जो कंसाइनी है ना, इसका काम केवल बेचने का है, मार्केट में उसको बेचना है। जो रिस्क है वो किसका है, कंसाइनर का। बिका नहीं बिका, कितना बिका, कहीं खराब तो नहीं हो गया, डैमेज तो नहीं हो गया, ये सब रिस्क किसका है, ओनर का, कंसाइनर का। कंसाइनी को केवल अपनी कमीशन से मतलब है, वो उसको कमीशन मिल रही है मार्केट में उस गुड्स को बेचने की।
ठीक है, तो देखिए यहाँ लिखा है कि जो कंसाइनी है ही इज प्रोवाइडेड कमीशन, इसको कमीशन मिलती है इसकी सर्विस के लिए। ठीक, और एक बार वीडियो को पॉज करके लिए, पॉज करके ये स्लाइड पढ़ भी लीजिएगा। देखिए लिखा है यहाँ पे कि जो पर्सन या जो ओनर होता है, ठीक है, या जो प्रिंसिपल होता है जो गुड्स को भेजता है वो कौन होता है, कंसाइनर। ठीक है, और जो एजेंट होता है जिसको गुड्स रिसीव होते हैं, जो जिसका काम होता है मार्केट में गुड्स को बेचना, वो कौन होता है, कंसाइनी। ठीक, तो अब मुझे लगता है आपको काफी हद तक ये कॉन्सेप्ट कंसाइनर कंसाइनी का समझ में आ गया है। समझ में आ गया ना? तो कंसाइनमेंट क्या है? कंसाइनमेंट मतलब sending the goods by owner to its agent. ठीक है, एक बार वीडियो को क्लियर, स्क्रीन क्लियर करती हूँ। तो कंसाइनमेंट मतलब क्या है? कंसाइनमेंट मतलब sending the goods by owner to agent for sale. ठीक है, कंसाइनमेंट मतलब सेंडिंग द गुड्स, गुड्स को भेजना। ठीक है, कौन भेजता है? बाय ओनर टू एजेंट। ठीक है, sending the goods by owner to agent for sale, this is called consignment. ठीक है, समझ में आ गया आप कंसाइनमेंट का कॉन्सेप्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम डिस्कस करेंगे कुछ फीचर्स। ये जो कंसाइनमेंट है इसके कुछ फीचर्स डिस्कस कर लेते हैं। बट अगर आपको इसका मतलब समझ में आ गया है ना, तो आप फीचर्स में ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, फीचर भी आप आसानी से लिख लेंगे। एक्चुअली एग्जाम में फीचर्स भी पूछे जाते हैं, तो इसलिए मैंने अलग से एक स्लाइड बना दी है फीचर्स की। सबसे पहला फीचर क्या है कंसाइनमेंट का, कि रिलेशनशिप। जो कंसाइनर होता है और जो कंसाइनी होता है, इनके बीच में जो रिलेशनशिप होता है that is of principal and agent. इनके बीच में जो रिलेशनशिप है वो प्रिंसिपल एंड एजेंट का रिलेशनशिप होता है, बायर सेलर का नहीं होता है। बच्चे बहुत सेलिंग से कंसाइनमेंट को कंफ्यूज करते हैं, ठीक है, but it is not a concept of selling. ये सेलिंग का कॉन्सेप्ट नहीं है, सेलिंग अलग होती है, वहां दो पार्टीज होती है, बायर सेलर। ये कंसाइनमेंट का कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे जो दो पार्टीज होती हैं वो होती हैं कंसाइनर एंड कंसाइनी, और इनके बीच में जो रिलेशनशिप होता है वो ओनर या कह लीजिए प्रिंसिपल एंड एजेंट का रिलेशनशिप होता है। ठीक, दूसरा फीचर क्या है? दूसरा फीचर ये है कि consignee sell the goods on behalf of consignor. ये जो कंसाइनी होता है, जो एजेंट होता है, वो गुड्स को बेचता है ऑन बिहाफ ऑफ कंसाइनर। ठीक, और रिस्क किसका होता है? कंसाइनर का, जो ओनर है उसका रिस्क है। ठीक है, और इसके बदले में कंसाइनी को क्या मिलता है? He get the fix commission, उसको एक फिक्स कमीशन मिलती है अपनी सेल्स पे। ठीक, दूसरा फीचर हो गया। तीसरा फीचर क्या है कि अगर कोई, बताया था ना, अगर कोई लॉस हो जाए, कोई डैमेज हो जाए, गुड्स कोई डिस्ट्रक्शन हो जाए, तो इसके लिए कंसाइनी रिस्पॉन्सिबल नहीं है। ये सब रिस्क किसका है? ओनर का, कंसाइनर का है रिस्क। ठीक, चौथा फीचर कि ये जो कंसाइनमेंट है ना, कंसाइनमेंट मतलब क्या होता है? कंसाइनमेंट मतलब होता है sending the goods, sending, consignment मतलब sending the goods by owner to agent for sale. ठीक, कंसाइनमेंट मतलब sending the goods by owner to agent for sale. ठीक, सिंपल ये मतलब है कंसाइनमेंट मतलब। तो कंसाइनमेंट क्या होता है? Basically it is simply a transfer of possession of good. यहाँ पे केवल गुड्स का पोजेशन ट्रांसफर हो रहा है, यानी पहले गुड्स किसके पास थे? कंसाइनर के पास, ओनर के पास थे गुड्स, ठीक है। अब किसके पास चले जाएंगे? एजेंट के पास चले जाएंगे, ठीक है। सिंपली यहाँ पे क्या हो रहा है? Transfer of possession of goods, goods का पोजेशन ट्रांसफर हुआ है, अब ओनर के पास से एजेंट के पास गुड्स चले गए हैं, ठीक है। यहाँ पे और क्यों गए हैं? For the purpose of sale, sale के पर्पज से गए। It is not a sale, ये कोई सेल नहीं है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ओनर ने एजेंट को सामान बेचा है, ऐसा नहीं है। केवल गुड्स अब ओनर से एजेंट के पास गए हैं ताकि एजेंट गुड्स को बेच सके और कमीशन उसे मिलेगी इसके बदले में, ठीक है। तो ये थे चार फीचर्स कंसाइनमेंट के। अब मुझे लगता है कंसाइनमेंट का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। बट आप ये सोच रहे होंगे कि क्या जरूरत आई इस कंसाइनमेंट कॉन्सेप्ट की, ठीक है। तो अभी मैं आगे आपको इसकी नीड बताऊंगी कि नीड क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, कह लीजिए, या इंपॉर्टेंस क्या है, इस कंसाइनमेंट के कॉन्सेप्ट की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। लेकिन वहां तक जाने से पहले, उस टॉपिक को पढ़ने से पहले मैं आपको अपने चैनल के बारे में भी थोड़ा सा बताना चाहती हूँ। ये वो लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट है जो मैं आज की तारीख यानी जनवरी 2023, <laughs> कह लीजिए 2023 का ये मेरा पहला वीडियो है जो आज मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ। इससे पहले इवन आज भी मेरा एक वीडियो रिलीज हुआ है, लेकिन वो मैं दिसंबर में पिछले साल 2022 में रिकॉर्ड किया था, तो वो आज रिलीज किया है। लेकिन आ, मतलब 2023 का कह लीजिए ये पहला आज मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। आज है तारीख 2 जनवरी, 2 जनवरी 2023। तो सभी को मेरी तरफ से happy new year, wish you wish you all a very happy new year. आप सभी के लिए नया नया साल मंगलमय हो। आप लोगों की जो भी विशेष हैं, जो भी इच्छाएं हैं, जो भी आप लाइफ में अचीव करना चाहते हैं, भगवान आपकी सारी इच्छाएं पूरी करें। नया साल हम सब लोगों के लिए बहुत अच्छा रहे, कोरोना फ्री <laughs> नया साल रहे, क्योंकि कोरोना की भी कुछ दस्तक हो रही है, कोरोना के कुछ कुछ केसेस शुरू हो गए हैं। तो अब मैं चाहती हूँ कि हम लोगों ने बहुत देख लिया 2020, 21, 22 में भी थोड़ा रहा, ठीक है, बट अब आगे नहीं चाहते हैं कि आगे कोरोना फिर से आए। तो सभी लोग मास्क लगाएं, मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मास्क लगाएं, प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग रखें, प्रिकॉशन रखें, ताकि कोरोना फिर से ना आए। और हम सभी का 2023 और उसके आगे आने वाले सभी साल हम सबके अच्छे रहें, ऐसी मेरी प्रार्थना है भगवान से। तो चलिए आते हैं वापस अपने टॉपिक पे। तो ये एक बार देख लीजिए, ये लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट है जो मैं आज की तारीख यानी जनवरी 2023 तक अपने चैनल, अपने फर्स्ट चैनल accounting masterclass पे कवर कर चुकी हूँ। तो ज़रूर इसका फ़ायदा उठाइएगा, इसकी हेल्प से पढ़िएगा। 600 से भी ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स आज की तारीख तक अपलोड कर चुकी हूँ। तो ये सब मैं आपके लिए कर रही हूँ, ठीक है। तो इसका फ़ायदा उठाना है। देखिए यहाँ पे मैंने दिसंबर 2022 लिखा है, पर अब आ गया जनवरी 2023। ओहो, मैंने यहाँ पे भी लिखा है दिसंबर 2022, इसको कर लीजिए जनवरी 2023। <laughs> ठीक है। और मेरे जो दोनों चैनल है, मेरा पहला चैनल है Accounting MasterClass, दूसरा चैनल है pooja singh के नाम से, दोनों को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज मुझे मोटिवेट करते रहा करिए, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि हाउ वाज दिस लेक्चर। और अगर आपको नोट्स चाहिए, मेरे चैनल पे जो अपलोडेड वीडियोस हैं उन पे जो पीपीटी है वो अगर पीडीएफ फॉर्म में चाहिए then you can download my application. आप मेरी एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। और नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस जरूर करिएगा, ठीक है, तभी आपको जो मेरे अपकमिंग वीडियोस हैं इनकी नोटिफिकेशन मिल पाएगी, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि what is the objective of this concept consignment. ये जो कंसाइनमेंट का कॉन्सेप्ट आया इसका क्या ऑब्जेक्टिव था, क्या जरूरत थी इसकी। तो देखिए, जो प्रोड्यूसर होता है, ठीक है, प्रोड्यूसर होता है या कह लीजिए जो मैन्युफैक्चरर होता है, ठीक है, मैन्युफैक्चरर होता है या जो प्रोड्यूसर होता है, जिस जिसने गुड्स बना तो लिए लेकिन अभी उसे गुड्स बेचने हैं, ठीक है। अब सपोज करिए जो मैन्युफैक्चरर है ये नोएडा में है, ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं, मैन्युफैक्चरर नोएडा में है, तो क्या वो ऑल ओवर इंडिया या कह लीजिए ऑल ओवर यूपी या ऑल ओवर दिल्ली एनसीआर कवर कर पाएगा वो मैन्युफैक्चरर? उसके लिए मुश्किल है ना, वो तो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, वो तो प्रोड्यूसर है, वो सामान बनाने पे फोकस कर रहा है, बट सामान बन गया उसके बाद बेचना भी तो है सामान, ठीक है। तो क्योंकि वो बहुत लार्जर एरिया नहीं कवर कर पाएगा, वो तो पूरा इंडिया कवर करना चाहता है और इंडिया कवर हो जाए तो वो अपने जो प्रोडक्ट है वो अब्रॉड भी भेजना चाह रहा है, ठीक है। तो वो क्या लार्जर एरिया कवर कर पाएगा? कवर कर भी लेगा लेकिन थोड़ी सी दिक्कत आएगी, ठीक है। तो ये जो कंसाइनमेंट का जो कॉन्सेप्ट है ना, ये एक इजी वे है ताकि वो और ज्यादा लार्जर मार्केट कवर कर पाए, ठीक है। तो अगर मैन्युफैक्चरर एक सिटी में है, अगर नोएडा में है और वो पूरा ऑल ओवर इंडिया कवर करना चाह रहा है, तो कंसाइनमेंट के थ्रू वो अपने प्रोडक्ट को दूर दूर तक, बड़े बड़े मार्केट तक पहुंचा सकता है, लार्जर एरिया कवर कर सकता है, ठीक है। तो this is the first importance. दूसरी इंपॉर्टेंस क्या है इसकी, टू फैसिलिटेट सेल, ठीक है। टू फैसिलिटेट सेल, इसका क्या मतलब है? देखिए, जो प्रोड्यूसर होता है, जो मैन्युफैक्चरर होता है, उसको प्रोडक्ट के बारे में तो बहुत अच्छी नॉलेज है, ठीक है, और, और भी प्रोडक्ट से रिलेटेड, मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड बहुत अच्छी नॉलेज है, बट ऐसा हो सकता है कि शायद उसको मार्केट की इतनी बढ़िया नॉलेज ना हो, कस्टमर की इतनी बढ़िया नॉलेज ना हो, ठीक है, सेलिंग मार्केटिंग की इतनी बढ़िया नॉलेज ना हो, ऐसा भी तो हो सकता है, ठीक है। तो ये जो एजेंट्स होते हैं ना, they are very expert in marketing, ये मार्केटिंग में बहुत एक्सपर्ट होते हैं, वो कस्टमर को जानते हैं, कस्टमर जो होते हैं डायरेक्ट कांटेक्ट में रहते हैं एजेंट्स के, ठीक है। तो ये कस्टमर को जानते हैं, मार्केट की कंडीशन जानते हैं। तो अगर ये जो मैन्युफैक्चरर है, प्रोड्यूसर है, अपना सामान एजेंट्स के थ्रू बेच, बेचेगा ना, तो वो सामान इजिली सेल हो जाएगा, ठीक है। तो these are the two importance of this concept consignment. Consignment की ये दो इंपॉर्टेंस थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम समझते हैं कंसाइनमेंट एंड सेल्स में क्या डिफरेंस है, ठीक है। सबसे पहला तो हम जानते हैं सेल्स में दो पार्टी होती है। कौन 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 सी पार्टी होती है? एक होता है सेलर, एक होता है बायर, एक बेच रहा है, एक खरीद रहा है। जबकि कंसाइनमेंट में क्या है? कंसाइनमेंट में दो पार्टीज है। कौन कौन सी?
एक है कंसाइनर यानी ओनर ऑफ गुड और एक है कंसाइनी यानी एजेंट, ठीक है। तो यहाँ पे दो पार्टीज ये होती हैं, यहाँ पे दो पार्टीज ये होती हैं। अगला डिफरेंस दोनों के बीच में क्या है कि अगर कोई डिस्प्यूट हो जाए, होता ही है, ठीक है, सेटलमेंट में कोई डिस्प्यूट हो जाए तो कंसाइनमेंट में अगर कोई डिस्प्यूट हो जाए तो वो किसके तहत सॉल्व किया जाता है, किस एक्ट के अंदर आता है, वो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के तहत आता है, ठीक है। जबकि अगर सेलिंग में कोई डिस्प्यूट हो जाए तो वो सेटल होता है under sales of goods act 1930, ठीक है। तो ये पहला डिफरेंस है। दूसरा डिफरेंस क्या है कि कंसाइनमेंट में ओनरशिप किसके पास रहती है, कंसाइनमेंट में ओनरशिप किसके पास रहती है, कंसाइनर के पास रहती है ना, प्रिंसिपल के पास रहती है, ओनरशिप नहीं ट्रांसफर होती कंसाइनी के पास, ठीक है। जबकि सेलिंग में क्या होता है, ओनरशिप ट्रांसफर हो जाती है बायर के पास। मैं कोई सामान खरीद के लाई हूँ, मैं कोई मोबाइल खरीद के लाई हूँ, ठीक है, मोबाइल का पेमेंट मैंने कर दिया तो अब मैं उस मोबाइल की क्या हो गई, ओनर हो गई, वो मोबाइल मेरा हो गया, ठीक है। तो ये दूसरा एक डिफरेंस है। तीसरा डिफरेंस है कि consignor give commission to consignee for sale. Consignor क्या करता है, कमीशन देता है कंसाइनी को, सेल करता है कंसाइनी तो उसके बदले में ही गेट सम कमीशन, ठीक है। लेकिन सेलिंग में क्या कोई कमीशन मिलती है क्या? अगर मैं कोई सामान खरीद के ला रही हूँ उसके बदले मुझे, मैं बायर अगर हूँ, मुझे कोई कमीशन मिलेगी? नहीं, कोई कमीशन नहीं मिलती है। हाँ, मुझे डिस्काउंट मिल सकता है उस प्रोडक्ट पे, अगर कोई डिस्काउंट हुआ तो सेलर मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट दे सकता है, but he will not give me commission, ठीक है। तो ये थे चार differences between consignment and sales. I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए आज का लेक्चर मैं यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म सबसे पहले, जैसे प्रोफार्मा इनवॉइस, कमीशन तीन टाइप की होती है वो समझेंगे, कंसाइनी कुछ एडवांस देता है कंसाइनर को वो समझेंगे, ठीक है। और उसके साथ ही हम देखेंगे कौन-कौन से अकाउंट बनाए जाते हैं book of consignee and book of consignor में, ठीक। और जर्नल एंट्री करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, आने वाले वीडियोस में। तो चलिए आज मैं यहीं तक रखती हूँ, तब तक इतना पढ़ के रखिएगा और ये वीडियो यूजफुल लगा तो प्लीज लाइक करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए this was all about today's video. अब हम मिलेंगे अगले लेक्चर वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.